Hello everyone, welcome to my channel PK Commerce study. तो आज के इस वीडियो में मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर लेकर आई हूँ Human Resource Management का। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी जान रहे हैं कि अब आप लोगों का एग्ज़ाम का कुछ ही दिन बच गया है, तो आप लोगों का एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ गया है। तो आप लोगों के लिए ही मैं आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर लेकर आई हूँ, जो कि आप लोगों के एग्ज़ाम में काफ़ी you helpful होने वाला है। तो अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर विजिट किए तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि फ्रेंड्स मैं हमेशा इस चैनल पे आप लोगों के लिए यूज़फुल वीडियो लाते रहती हूँ। और आप चाहे तो आप हमें टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पे जाके PK Commerce study search करके आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स इस चैनल पे मैं हमेशा आप लोगों के लिए यूजी पीजी से related most important question answer करवाती हूँ और यूजी पीजी से रिलेटेड आप लोगों के एग्ज़ाम से रिलेटेड किसी भी तरह का कोई इन्फॉर्मेशन होता है तो मैं अगर वीडियो नहीं बना पाती हूँ तो टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप लोगों को इन्फॉर्म कर देती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का क्वेश्चन है कि Human Resource Management के मीनिंग, Concept और Objective एंड functions क्या हैं। तो आज के इस वीडियो में सारे डाउट को क्लियर करेंगे कि Human Resource Management के मीनिंग क्या होते हैं, Concept क्या है, इसके Objective एंड functions क्या है। तो सबसे पहले मैं इसका बेसिक मीनिंग बता दूं कि Human Resource Management यानी hrm ये तीन शब्दों से मिलकर बना है, human resource and management. Human का मतलब होता है मानव और रिसोर्स का मतलब होता है संसाधन और मैनेजमेंट का मतलब होता है प्रबंध। यानी किसी भी कंपनी या संस्था को चलाने के लिए एक Human Resource Management की आवश्यकता पड़ती है। यानी कंपनी में मानव को एक संसाधन के रूप में कार्य कराकर कंपनी के गोल्स को पूरा करना ह्यूमन रिसोर्स के हाथों पर ही होता है। तो हर एक कंपनी में ह्यूमन रिसोर्स का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है। हर कंपनी में एचआर डिपार्टमेंट होता है और एचआर के माध्यम से ही सारे कार्य को संपन्न किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग देखते हैं कि इसका शाब्दिक मीनिंग क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, मानव संसाधन प्रबंध यानी कि Human Resource Management किसी संगठन की महत्ता तीन तथ्यों पर निर्धारित होती है। यानी फ्रेंड्स जब भी कोई बिजनेस या कोई कंपनी स्थापित की जाती है तो बिजनेस को चलाने के लिए एक संगठन बनाया जाता है और उस संगठन के लक्ष्य को पूरा करने के लिए तीन तथ्यों की आवश्यकता होती है और ख़ास तौर से कंपनी को चलाने के लिए मानव, धन और पदार्थ, ये तीनों का महत्वपूर्ण रोल होता है। इसमें, इनमें भी मानव तथ्य अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यानी फ्रेंड्स, आप सभी जान रहे हैं या आप सभी समझ सकते हैं, जैसे अगर किसी भी कंपनी को चलाना है और हमारे पास धन और पदार्थ दोनों हैं, लेकिन अगर मानव ही नहीं है तो उस बिज़नेस को चलाने का कोई मतलब ही नहीं बनेगा, क्योंकि अन्य दो संगठन के तथ्यों का वास्तविक प्रयोग मानव के द्वारा ही होता है। यानी कि जब मानव होंगे तभी वो धन और पदार्थ का प्रयोग किया जा सकता है, क्योंकि मानव के द्वारा ही बिज़नेस को चलाया जा सकता है। हमारे पास सारे मटेरियल अवेलेबल है, लेकिन अगर मानव ही नहीं है तो किस तरह से उस बिज़नेस को किया जा सकता है। मानव का इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है। इस प्रकार मानव संसाधन के दक्ष संचालन द्वारा कोई भी संस्था अधिकतम लाभ प्राप्त कर सकती है। यानी कि जब बिज़नेस को चलाया जाता है और जितने मनुष्यों की आवश्यकता होती है, जितने कर्मचारियों की आवश्यकता होती है, वे सभी अगर अवेलेबल हो जाते हैं सही समय पे और हमारे पास धन और पदार्थ तीनों हैं, तो बिज़नेस में काफ़ी अधिक मात्रा में लाभ प्राप्त करने की संभावना बढ़ जाती है। इस निदेशन और निर्देशन का एकीकृत प्रारूप कार्य करे। एलन प्राइस की पुस्तक व्यापार प्रसंग में मानव संसाधन प्रबंध में व्यक्त मत के अनुसार, यानी कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट को किस तरह से प्रयोग किया जाता है, एलन प्राइस के पुस्तक में यह लिखा है कि मानव संसाधन मानव संसाधन प्रबंध में वर्तमान परिवेश में एक अग्रणी स्थान प्राप्त कर लिया है। परंतु यह महत्वपूर्ण है कि मानव संसाधन प्रबंधन नई पद्धति नहीं है। यानी हम सभी जानते हैं जब से हम लोग बिज़नेस कर रहे हैं, बिज़नेस में सबसे महत्वपूर्ण रोल मानव का ही होता है और इसे हम लोग एक संसाधन के रूप में कार्य करते हैं। बल्कि यह मानव अस्तित्व के साथ से ही प्रारंभ हो गई थी। यानी कि अगर बिज़नेस को प्रारंभ किया जाता है तो बिज़नेस को प्रारंभ करने के लिए एक मानव द्वारा ही यह निर्णय लिया जाता है कि यह बिज़नेस को ऐसे करना है, इस बिज़नेस को ऐसे करने से हमें इतना प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे डिसीजन भी एक मानव के द्वारा लिया जा रहा है। इसीलिए ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का किसी भी संगठन संगठन या फिर संस्था में महत्वपूर्ण रोल होता है।
किसी भी संस्था में मानव संसाधन प्रबंधन महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, यानी कि किसी भी संस्था या कंपनी को चलाने के लिए मानव संसाधन प्रबंध एक प्रक्रिया के रूप में कार्य करती है। साधारणतः मानव संसाधन प्रबंधन एक प्रबंधकीय कार्य है, यानी कि एक इसे मैनेजमेंट फ़ंक्शन के रूप में कार्य किया जाता है, जिसमें लोगों के प्रयासों को संगठन के लक्ष्य सिद्धि की ओर एक रूप और केंद्रित किया जाता है। जैसे जैसे संगठन का कार्य विस्तृत होता जाता है, वैसे वैसे वह परिष्कृत और प्रक्रिया में पेचीदा होता जाता है। यानी कि जैसे जैसे व्यवसाय बड़ा होता है, कंपनी बड़ा होने लगती है, जितना संगठन बड़ा होने लगता है, वैसे वैसे एचआर का डिमांड बढ़ने लगता है और इस तरह से एचआर अपना बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देता है। तो देखिए यहाँ पे आगे दिया है इसकी परिभाषा के रूप में मिल्कोविच के अनुसार, मिल्कोविच का कहना है कि मानव संसाधन प्रबंधन फैसले या निर्णयों की एक समन्वित श्रृंखला है। यानी कि किसी भी संस्था या फिर संगठन को आगे बढ़ाने के लिए फैसले यानी कि डिसीजन का एक समन्वित, दोनों के बीच में फैसला और निर्णय दोनों के बीच में समन्वय स्थापित किया जाता है, दोनों के बीच में तालमेल होता है, तभी बिजनेस में कर्मचारियों और नियोक्ता के संबंध को संचालित करती है तथा उनकी गुणवत्ता संस्था व कर्मचारियों के उद्देश्य पूर्ति में सहायता होती है। दूसरी परिभाषा में डिकेंसो एवं रॉबिन्स के अनुसार, डिकेंसो एवं रॉबिन्स का मानना है कि मानव संसाधन प्रबंधन लोगों से संबंधित प्रबंधन है, यानी कि जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट किया जाता है वो लोगों से संबंधित यानी कि लोगों से रिलेटेड प्रबंधन किया जाता है। चूँकि प्रत्येक संगठन मूलतः लोगों द्वारा निर्मित होता है, यानी जो भी संस्था या कंपनी में संगठन बनाया जाता है लोगों को ही एकत्रित करके या संगठन को निर्माण किया जाता है। उनकी सेवाएँ जुटाना, प्रवीणता में विकास लाना, उन्हें प्रेरित करना जिससे उच्च स्तर का निष्पादन सुनिश्चित हो एवं वे संगठन के प्रति वचनबद्ध हो और अपने उद्देश्यों की ओर उन्मुख हो, महत्वपूर्ण प्रक्रियाएँ हैं। यह सभी संस्थाओं के लिए सत्य है, जैसे सरकारी, व्यापारिक, शिक्षा, स्वास्थ्य, मनोरंजन तथा सामाजिक कार्य से संबंधित संस्थाएँ आदि है।
दी गई परिभाषाओं से स्पष्ट है कि संगठन का निर्माण व्यक्तियों से होता है। हम सभी जानते हैं जब भी हम लोग एक संगठन बनाकर किसी कार्य को करते हैं तो हम लोग एक दूसरे से आपस में चर्चा करते हैं और एक संगठन बनाकर ही किसी कार्य का प्रारंभ करते हैं। अगर कोई भी कार्य को संगठन बनाकर किया जाता है तो उस कार्य को आसानी से और जल्द ही हम अपनी लक्ष्य तक पहुँच जाते हैं। अर्थात मानव के अभाव में संगठन का कोई अस्तित्व नहीं है। यानी कि अगर कोई संगठन बनाना चाहता है और संगठन बनाकर बिजनेस प्रारंभ करना चाहता है या कोई कंपनी स्थापित करना चाहता है और वहाँ पे मनुष्य ही नहीं एग्री है, मानव ही नहीं कार्य करना चाहते हैं, उस संगठन में जुड़ना नहीं चाहते हैं, तो यहाँ पे संगठन का अस्तित्व ही नहीं रह जाएगा। मुद्रा, माल व मशीन आदि का संग्रहण तथा उपयोग मानव संसाधन द्वारा ही किया जाता है। यानी अगर बिजनेस चलाया जाता है, बिजनेस किया जाता है तो वहाँ पे हमारे पास जो मनी होते हैं, धन होता है, मटेरियल होता है, जो भी फर्नीचर वगैरह जो भी कुछ होता है, मशीनरी सामग्री हमारे बिजनेस में जितने भी रॉ मटेरियल की आवश्यकता होती है वे सभी होते हैं। उन लोगों का जो कलेक्शन होता है उसका उपयोग मानव के द्वारा ही किया जाता है। तो मनुष्य यह डिसीजन लेता है कि हम इस मुद्रे का कहाँ कहाँ यूज़ करेंगे, इस माल को क्या बनाएँगे, इस मशीन से किस चीज़ की वस्तु बनेगी, ये सभी मानव के द्वारा ही किया जाता है। अतः मानव संसाधन एक संगठन के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो हम सभी जानते हैं कि अगर मनुष्य ही नहीं होंगे तो संगठन नहीं हो सकता है। इसीलिए मानव संसाधन में संगठन का महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। राष्ट्रीय दृष्टिकोण से मानव संसाधन को ज्ञान, कौशलता और सृजनात्मकता, योग्यता, गुण आदि के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। लेकिन संगठनात्मक विचार से मानव संसाधन का अर्थ कार्यों, कार्य पर व्यक्तियों से लिया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग जानते हैं कि मानव संसाधन प्रबंध की अवधारणा क्या है, यानी कि Human Resource Management का Concept क्या है। तो इसका Concept यह हो जाता है कि मानव संसाधन प्रबंध एक ऐसी प्रक्रिया है जो लोगों और संगठनों को आपस में बांध कर रखती है, यानी कि बांधती है। इसका यही एक मेन उद्देश्य होता है कि संसाधन के माध्यम से किस तरह से मानव को एक संसाधन के रूप में कार्य करवाना है या एक प्रक्रिया के रूप में कार्य करती है और मानव संसाधन संगठन को एकजुट बनाकर रखती है ताकि संगठनात्मक एवं निजी उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सके। जैसा कि अगर कोई कंपनी किया जा बनाया गया है, कंपनी में लोगों के बीच में आपसी सहमति ही नहीं है, दोनों के बीच में समन्वय में प्रॉब्लम आ रही है, दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं एचआर और वर्कर के बीच में, तो इस तरह से बिजनेस का जो गोल है उसको अचीव करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए ह्यूमन रिसोर्स का रिसोर्सेज का यही मेन उद्देश्य होता है कि दोनों के बीच में एक कोऑर्डिनेशन को अच्छे से बनाए रखना होता है और अच्छे से मैनेजमेंट करना होता है ताकि संगठनात्मक एवं निजी उद्देश्यों को आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। विभिन्न प्रबंध विशेषज्ञों ने मानवीय संसाधन की अभिव्यक्ति के लिए अनेक मदों का प्रयोग किया है। इसमें फिलिपो का पर्सोनेल, कीथ डेविस का पीपल एट वर्क आदि शामिल है। यानी इसमें फिलिपो का कहना है कि ये पर्सोनल है एंड कीथ डेविस का कहना है कि यह पीपल एट वर्क है आदि शामिल है। एक संगठन के मानवीय संसाधनों में विभिन्न स्तरों पर अनेक संगठनात्मक गतिविधियों में लगे सभी लोगों को इसमें शामिल किया जाता है। यानी कि संगठन में जितने लोग जुड़े होते हैं, विभिन्न स्तरों पर कार्य कर रहे होते हैं, वे सभी को इसमें शामिल किया जाता है। और जो कंपनी का एचआर होता है, कंपनी का एचआर जो होता है वो कंपनी का हेड के रूप में कार्य करता है और उससे उसके द्वारा ही बिजनेस को मैनेजमेंट किया जाता है, मैनेज करके ही बिजनेस के गोल्स को अचीव किया जाता है। और जो विभिन्न स्तर पर कार्य कर रहे होते हैं वे सभी कर्मचारियों को डायरेक्शन देते हैं, निर्देश देते हैं कि किस तरह से कार्यों को करना है। मैगी सन के अनुसार राष्ट्रीय दृष्टिकोण से मानव संसाधनों को समग्र में प्राप्त ज्ञान, चतुर्थियों, सृजनात्मक योग्यताओं, प्रतिभाओं तथा सुरुचियों के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जबकि एक व्यक्तिगत उपक्रम के दृष्टिकोण से अंतर्निहित योग्यताओं, प्राप्त ज्ञान तथा चातुर्यों के योग का प्रतिनिधित्व करते हैं जो उनके कर्मचारियों की प्रतिभाओं, दक्षताओं तथा सुरुचियों की साफ दिखाई देती है। यानी जो एचआर डिपार्टमेंट के अंतर्गत व्यक्ति कार्य करते हैं और एचआर के दृष्टिकोण से जो व्यक्ति में, जो व्यक्ति उस कंपनी या संस्था में काम कर रहा है और उसे कार्य करने नहीं आ रहा है तो उस व्यक्तियों को प्रशिक्षण देकर उसे योग्य बनाया जाता है और उनकी प्रतिभाओं को उजागर किया जाता है ताकि वे अपना कार्य भार अच्छे से संभाल सके। वास्तव तो में आता है मानव संसाधन प्रकृति में बहुआयामीय होते हैं। संगठन में काम करने वाले लोगों को विभिन्न मामलों का अलग अलग आवश्यकताएं होती है। आवश्यकताएं शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक हो सकती है। यानी जो संस्था या कंपनी होता है उस कंपनी में विभिन्न तरह के अपना अपना स्तर होता है। कोई होते हैं सीनियर होते हैं, कोई जूनियर होते हैं, कोई मीडियम में काम कर रहे होते हैं, तो कोई चपरासी का काम करता है, कोई पियून या क्लर्क का काम करता है। यानी यहाँ पे विभिन्न तरह का पद होता है, उसी के अकॉर्डिंग कंपनी में लोग अपना योगदान देते हैं, अपना टैलेंट को पेश करते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि मानव संसाधन प्रबंध का विकास कैसे होता है और कैसे हुआ है। तो ऐतिहासिक रूप में मानव संसाधन प्रबंध का विकास रॉबर्ट ओवेन और उनकी स्पिनिंग व्हील से हुआ, जो स्कॉटलैंड में है। चार्ल्स बेहोज और हेनरी डोटे ये दोनों मानव संसाधन प्रबंधन के प्रारंभिक विकास में सहयोगी थे। इनकी वृद्धि विशेष रूप से दो विश्व युद्धों के अंतरला अंतराल के समय में चिन्हित है, जब मानव संबंध शाखा या व्यवहारिक शाखा विकसित हुई। इसके पश्चात व्यवहारिक शाखा व्यवहार विज्ञान व सामाजिक संबंधों की दिशा में विकसित हुई। वह मानव संबंध शाखा कल्याण राज्य उपागम की ओर उन्मुख हुई। क्रमिक प्रबंधन कला एवं विज्ञान दो प्रवृत्तियों में प्रवृत्तियों के रूप में शामिल है। यानी Human Resource Management का किस तरह से डेवलप हुआ वो सभी यहाँ पे बताया गया है कि कब कब मानव संसाधन की आवश्यकता पड़ी और किन्होंने इसे जोड़ने का काम किया, ये सभी यहाँ पे बताया गया है। चलिए अब हम लोग जानते हैं कि मानव संसाधन प्रबंध के उद्देश्य क्या है, यानी कि मानव संसाधन जो Human Resource Management है इसका क्या मेन Objective होता है। मानव संसाधन प्रबंध के उद्देश्यों के आधार पर इसे ना केवल समझा जा सकता है बल्कि इसे विविध सरोकारों की व्याख्या भी की जा सकती है। इस प्रबंधन में निम्नलिखित उद्देश्य होते हैं, यानी कि इसका किस किस भाग में इनका उद्देश्य होता है, किस तरह से अपना योगदान देते हैं। तो इनका पहला मानव संसाधन प्रबंध का पहला उद्देश्य होता है सामाजिक उद्देश्य, यानी कि समाज के लिए योगदान देना। मानव संसाधन प्रबंधन पूर्णतः सामाजिक विचारों एवं स्थितियों से जुड़ा है, अतः समाज कानून द्वारा इनकी नीतियों पर नियंत्रण कर सकता है, जैसे कि आरक्षण नीति और दूसरे कानून और वैचारिक पक्षपात पर आधारित है। कामगारों के स्वास्थ्य और सुरक्षा संबंधी नियम, मनोबल और दूसरे सामाजिक संबंधों का परिणाम स्वरूप नियम होते हैं। यानी कि बहुत सारे ऐसे होते हैं मानव संसाधन, जैसे कि समाज का कोई गांव या फिर शहर में किसी तरह का कोई कार्य किया जाता है, सरकारी संस्थाओं द्वारा, तो वहाँ पे भी एक संगठन बनाकर कार्य किया जाता है, वहाँ पर भी एक लीडर बनाया जाता है और उसके अंडर बहुत सारे लोग कार्य करते हैं। तो इसे सामाजिक उद्देश्य भी कहा जा सकता है। सामाजिक उद्देश्य को पूरा करने में भी Human Resource Management का योगदान होता है। दूसरा आता है व्यक्तिगत उद्देश्य। यह कर्मचारी की व्यक्तिगत उद्देश्य की पूर्ति में सहयोग को बढ़ावा देता है, इसलिए यह संगठन में व्यक्तिगत उपयोगिता बढ़ाने में भी योगदान देता है। यदि कर्मचारियों को सुरक्षित और बेहतर प्रदर्शन के लिए प्रेरित करना हो तो उनके व्यक्तिगत लक्ष्यों की पूर्ति अवश्य करनी पड़ती है। तो उनके व्यक्तिगत जो लक्ष्य होते हैं, जो पर्सनल गोल्स होते हैं, वे सभी को पूरा करना अवश्य हो जाता है, अन्यथा कर्मचारी का प्रदर्शन धीरे धीरे पतन की ओर अग्रसर होगा। यानी कि अगर वे अपने कार्य को पूरा नहीं करेंगे तो जो उनका कर्मचारी का जो परफॉर्मेंस होता है धीरे धीरे कम होने लगता है, यहाँ तक कि वे संगठन छोड़ने तक की सोचने लगते हैं। अतः कर्मचारी लाभ और क्षतिपूर्ति, कर्मचारी रिकॉर्ड और कर्मचारी नीति का संबंध महत्वपूर्ण पहलू है। यानी कि जो कर्मचारी अपने पद पर कार्य कर रहा होता है और वो अपने उद्देश्य जो होता है अपना, उसका उद्देश्य यह होता है कि जिस पद पर वो कार्य कर रहा है वो अपने कार्य को करते करते अपना पद में भी प्रमोशन कर सकता है। और अगर उसे समय पे उसे सैलरी नहीं दी जाती है तो वो धीरे धीरे अपना परफॉर्मेंस ख़राब करने लगता है या फिर वो अपना कार्य ढंग से नहीं करने लगता है। तो इस तरह से कंपनी को नुकसान होने लगता है। इसीलिए जो कंपनी का एचआर होता है उसे यह ध्यान में रखना ज़रूरी होता है कि किस तरह से हमारे वर्कर्स काम कर रहे हैं, उन्हें अप, अपने काम से संतुष्टि मिल रही है कि नहीं, वो अपने सैलरी से संतुष्ट है या नहीं, ये सभी का भी ध्यान रखना पड़ता है। अगला उद्देश्य आता है कार्यात्मक उद्देश्य। कार्यात्मक उद्देश्य के अंतर्गत प्रत्यायोजन व उत्तरदायित्व पर बल दिया जाता है। मानव संसाधन प्रबंधन के कार्यात्मक लक्ष्य के अंतर्गत मानव का मूल्यांकन, मानव संसाधन का नियोजन एवं मानव संसाधन की जांच शामिल है, परंतु कार्यात्मक लक्ष्य के अंतर्गत लाभों को शामिल नहीं किया जाता है। अगला आता है संस्थागत उद्देश्य, यानी जो संस्था या कंपनी होता है उसका क्या उद्देश्य होता है। संगठन की सामाजिक क्षमताओं में मानव संसाधन प्रबंधन सबसे प्रमुख है। यानी जो संगठन होता है, संगठन का मेन एफिशिएंसी पावर होता है कि मानव संसाधन प्रबंध अच्छे से हो। सहयोग और समन्वय द्वारा यह संगठन को एकरूपता प्रदान करता है वह प्रभाविकता के मुख्य कारक है। मानव संसाधन प्रबंधन अपने काम में लक्ष्य इंड नहीं है। या संगठनात्मक क्षमता के लक्ष्य इंड का साधन मीन्स है कि यह संगठन के प्राथमिक लक्ष्य में सहयोग देता है। संसा साधारणतः कह सकते हैं कि मानव संसाधन प्रबंध विभागीय सेवा द्वारा संगठन को पूरी तरह संभालता है। यानी जो कंपनी होता है, कंपनी के जो विभिन्न स्तर पर कार्य कर रहे होते हैं, वे सभी एक संगठन के माध्यम से ही अपने कार्यों पर योगदान देते हैं और जो संगठन का प्राथमिक लक्ष्य होता है उसे पूरा करने में सहयोग प्रदान करते हैं। आगे आता है अन्य आधारभूत उद्देश्य। तो ए नंबर में दिया है मानव संसाधन को संगठन के प्रति आकर्षित करना होता है, यानी कि Human Resource Management का या मेन उद्देश्य होता है कि जो एचआर यानी संगठन के अंतर्गत जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उसे आकर्षित करना, उसे कार्य के लिए प्रोत्साहित करना, उसे समय समय पे सैलरी का प्रमोशन करवाना, पद का प्रमोशन करवाना, ये सभी एक एचआर का काम होता है। दूसरा आता है मानव संसाधन को बेहतर निष्पादन के लिए विकसित व अभिप्रेरित करना, यानी कि जो एचआर के अंदर काम कर रहे होते हैं वे सभी को समय समय पर डेवलप करना पड़ता है, उन्हें टाइम टू टाइम मोटिवेट करना पड़ता है। सी नंबर में आ जाता है संगठन में मानव संसाधन को बनाए रखना तथा इसका समाकलन करना, यानी संगठन का यह भी उद्देश्य होता है कि मानव संसाधन को अच्छे से बनाए रखना ताकि किसी भी वर्कर के मन को ठेस ना पहुँचे, उन्हें उनका ख्याल समय समय पर करते रहना चाहिए। आगे आ जाता है मानव संसाधन प्रबंध के कार्य। तो आगे हम लोग देखेंगे कि Human Resource Management के functions क्या है। मानव संसाधन प्रबंध के अंतर्गत सामान्यतः मानव संगठन का मूल्यांकन करते हुए उचित मानव संसाधन का नियोजन और उनकी भर्ती चयन से संबंधित कार्यों को शामिल किया जाता है। यानी जब Human Resource Management किया जाता है तो संस्था में क्या-क्या उनके लिए आवश्यक है वे सभी किया जाता है। यानी किसी भी कंपनी या संस्था को स्थापित करना है तो सबसे पहले ह्यूमन रिसोर्स यानी कि एचआर के द्वारा यह प्लानिंग किया जाता है कि हमें किस तरह का संगठन करना है और हमें किस चीज़ की उत्पादन करना है, बिजनेस को कैसे चलाना है, किस किस चीज़ की हमें आवश्यकता पड़ेगी, कितनी पूंजी की आवश्यकता पड़ेगी, ये सभी का प्लानिंग सबसे पहले एचआर के द्वारा किया जाता है। उसके बाद एचआर यह सोचता है कि हमारे बिजनेस में कितने लोगों की आवश्यकता पड़ेगी और किस तरह के वर्कर्स हमारे बिजनेस को काम करेंगे और ऐसे कैसे कैसे कर्मचारी होंगे जो कि हमारे गोल्स को पूरा करने में सहयोग करेंगे। ये सभी योग्यता को देखते हुए भर्ती करवाते हैं। भर्ती के, भर्ती हो जाने के बाद या चयन भी करता है कि कौन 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 से पद के लिए एलिजिबल है, उनके योग्यता के अनुसार ही उनका चयन किया जाता है। तो ये सभी मानव संसाधन प्रबंध के कार्य के रूप में शामिल किया जाता है। मानव संसाधन प्रबंधन के कार्यों को निम्न भागों में बांटा जा सकता है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि किन किन भागों में बांटा गया है। पहला आता है प्रबंधकीय कार्य। प्रबंधकीय यानी कि मैनेजमेंट के रूप में क्या क्या किया जाता है बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले। तो पहला आ जाता है कि नियोजन, यानी कि किसी, हम सभी जानते हैं कि किसी भी बिजनेस को प्रारंभ करने से पहले हमें प्लानिंग करना पड़ता है कि हमारे पास कितने पैसे हैं, पैसे नहीं हैं। अगर हमारे पास पूंजी ही नहीं होगा तो फिर बिजनेस कैसे स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले हमें प्लानिंग करना पड़ता है कि हम कौन से जगह पे हम बिज़नेस स्टार्ट करेंगे, कितनी पूंजी की आवश्यकता होगी, कितने लोग हमारे बिज़नेस में काम करेंगे, रॉ मटेरियल्स कहाँ से आएंगे और किस तरह से कार्य करें कि हमारा बिज़नेस डूब ना सके। तो ये सभी प्लानिंग किया जाता है। इसके अंतर्गत संगठन के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए मानव संसाधन का नियोजन, उनकी भर्ती व चयन तथा प्रशिक्षण संबंधी कार्य किए जाते हैं। दूसरा में आ जाता है बी नंबर प्रबंधकीय कार्य के रूप में संगठन बनाया जाता है, यानी कि बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाता है, उसमें संगठन करके जो प्लानिंग किया गया कार्य होता है उसे पूरा किया जाता है। यानी कि प्लानिंग के मुताबिक संगठन में जितने लोग होते हैं वे सभी को जानकारी दिया जाता है कि हमारे बिजनेस का ये प्लानिंग है, हमें इस तरह से कार्य को करना है। नियोजन संबंधी कार्यों के पश्चात संगठन को अपने लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु सबल एवं सक्षम संगठन की आवश्यकता होती है। सी नंबर में आ जाता है प्रबंधकीय कार्य में दिशा निर्देशन, यानी कि डायरेक्शन देना पड़ता है। मानव संसाधन में दिशा निर्देशन का कार्य बहुत प्रभावी होता है। डी में आता है नियंत्रण करना, यानी कि समय समय पर कंट्रोल करना भी एचआर डिपार्टमेंट का उद्देश्य होता है कि किस तरह से कंट्रोल करे कि हमारा संगठन का जो प्लानिंग है वो हमेशा बना रहे। संगठन का नियोजन, उसका प्रारूप और दिशा निर्देशन में समरूपता होनी चाहिए तथा यह समरूपता उन्हें नियंत्रित करके ही प्राप्त की जा सकती है।
आगे आ जाता है क्रियात्मक कार्य, यानी कि कार्यों को किस तरह से किया जाना है। तो ए नंबर में आ जाता है रोजगार, यानी कि रोजगार क्रियात्मक कार्य के रूप में मानव संसाधन को प्राप्त करना, जिसमें कार्य विश्लेषण, मानव संसाधन का नियोजन, भर्ती, चुनाव एवं उनकी गतिशीलता को सुनिश्चित करना होता है। बी नंबर में आ जाता है मानव संसाधन विकास, यानी कि किस तरह से ह्यूमन रिसोर्स को डेवलप करना है, वर्तमान कार्य एवं भविष्य में कार्यों के लिए मानव संसाधन को विकसित करने हेतु उसके कौशल, ज्ञान, रचनात्मक प्रतिभा, अभिव्यक्ति, मूल्य एवं समर्पण में परिवर्तन लाना महत्वपूर्ण है। सी नंबर में आ जाता है क्षतिपूर्ति को रोकना। यह वह प्रक्रिया है जिसमें जिसके माध्यम से पर्याप्त एवं उचित पुरस्कार मानव संसाधन को सुलभ कराया जाता है। यानी कि जब वर्कर या फिर जो कर्मचारी होते हैं मन लगाकर कार्य नहीं कर रहे होते हैं तो उन्हें पुरस्कृत पुरस्कृत किया जाता है, उन्हें सम्मानित किया जाता है ताकि वे अपने काम को मन लगाकर करें। उन्हें बोनस दिया जाता है, मनोरंजन सुविधाएँ दी जाती है, पेंशन, प्रोविडेंट फंड आदि देकर उन्हें प्रोत्साहित करवाया जाता है और कार्य को अच्छे से करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोग आज के इस वीडियो में Human Resource Management के मीनिंग, Concept, Objective, functions ये सभी को बहुत ही अच्छे से समझे। तो ऐसे इंपॉर्टेंट प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि यह वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहा या नहीं। धन्यवाद।